हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का SAHITYA JYOTI में। आज की इस वीडियो में हम लोग राय कृष्णदास जी द्वारा रचित अजंता की चित्रकला नामक पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। पाठ के प्रश्न उत्तर को शुरू करने से पहले मेरा यह आप सभी से अनुरोध है कि आप लोग पाठ को एक बार अवश्य पढ़ें, क्योंकि उसके द्वारा ना आप केवल अजंता के बारे में जान पाएंगे, वहाँ की चित्रकला के बारे में जान पाएंगे, बल्कि उसके ऐतिहासिक महत्व को भी समझ पाएंगे तथा अजंता की चित्रकलाओं का, उनकी गुफाओं का, स्तूपों का हमारे भारतीय इतिहास में क्या महत्व है, क्या प्रभाव पड़ता है, उससे भी परिचित हो पाएंगे। इसलिए पाठ को अवश्य पढ़ें और उसके बाद प्रश्न उत्तर को करें। तो चलिए प्रश्न उत्तर शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम लोग लघुत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे। तो सर्वप्रथम माफ कीजिएगा, हम लोग बहुविकल्पी प्रश्न को देखेंगे। तो बहुविकल्पी प्रश्न के अंतर्गत आप सबके सामने यह पहला प्रश्न आ चुका है। पहला प्रश्न है, अजंता की गुफाएं किस प्रदेश में है? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए चार विकल्प दिया गया है। पहला है महाराष्ट्र, दूसरा है असम, तीसरा है गुजरात और चौथा है मध्य प्रदेश। तो यहाँ पर चार विकल्प दिया गया है। तो देखिए अजंता की जो गुफाएं हैं वो महाराष्ट्र के फरदापुर नामक ग्राम के आसपास स्थित हैं। ठीक है, महाराष्ट्र के फरदापुर नामक ग्राम के आसपास स्थित हैं। इसीलिए इस प्रश्न का कि अजंता की गुफाएं किस प्रदेश में स्थित हैं, इसका जो सही उत्तर है वो है महाराष्ट्र। पहला वाला जो हमारा विकल्प है महाराष्ट्र, ये सही है। दूसरे प्रश्न को देखते हैं, ख नंबर प्रश्न, अजंता के प्राकृतिक सौंदर्य, ठीक है, प्राकृतिक सौंदर्य का विकास कब से कब तक होता है? यानी कि वहां की जो प्राकृतिक सौंदर्य है उसकी वृद्धि कब से कब तक, यानी किस महीने से किस महीने तक होती है। तो यहाँ पर देखिए चार विकल्प है। पहला है जनवरी से मार्च, दूसरा है अक्टूबर से दिसंबर, तीसरा है जुलाई से सितंबर और चौथा है मार्च से जून तक। तो अजंता के प्राकृतिक सौंदर्य का विकास यानी कि वृद्धि जो होती है वो मूलतः अक्टूबर से दिसंबर तक के महीने को होती है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है अक्टूबर से दिसंबर तक, यानी कि दूसरा वाला हमारा विकल्प। ठीक है, आइए तीसरे प्रश्न को देखते हैं। अजंता की कुल कितनी गुफाएं हैं, यानी अजंता में कुल कितनी गुफाएं हैं, इसका भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। चार विकल्प है। पहला है 30, दूसरा 32, तीसरा है 29 और चौथा है 24। तो अजंता में मूल रूप से वहाँ की जो गुफाएं हैं उसका ब्यौरा जब हम विस्तार पूर्वक पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि वहां पर मूल रूप से 29 गुफाएं हैं। ठीक है, जो इसका सही उत्तर है वो है 29 गुफाएं, यानी कि हमारा तीसरा वाला विकल्प। ठीक है, चौथे प्रश्न को देखते हैं, आइए। अजंता की सबसे बड़ी स्तूप गुफा, क्या ध्यान रखिएगा वहां पर बहुत सारी गुफाएं हैं, यहाँ पर कहा जा रहा है स्तूप गुफा के बारे में। अजंता की सबसे बड़ी जो है स्तूप गुफा कौन सी है, यही प्रश्न पूछा गया है। तो वहां पर मुख्य रूप से गुफाओं को दो भागों में बांट दिया गया है, जिसमें एक जो गुफा है वो कुछ गुफाएं जो है वो स्तूप गुफा है। तो उसमें यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। देखिए, पहला है 17वीं नंबर गुफा, 19वीं नंबर गुफा, 12वीं नंबर गुफा और चौथा है 5वीं नंबर गुफा। तो जो सबसे बड़ी गुफा वहाँ की जो है वो है स्तूप गुफा जो है वो है 19वीं नंबर। ठीक है, यानी कि हमारा दूसरा वाला विकल्प। अगला नंबर प्रश्न देखते हैं, अजंता की सभी गुफाएं किस काल की हैं? ठीक है, समय किस राजवंशों के काल की बनी हुई है। तो यहाँ पर देखिए कुछ राजाओं के राजवंश के नाम दिए गए हैं, मौर्यकालीन, गुप्तकालीन, मुगलकालीन और चौथा है हर्षवर्धन कालीन। तो अजंता की जो सारी गुफाएं हैं वो मूलतः गुप्त शासकों के काल की बनी हुई है, इसीलिए यहाँ पर जो सही उत्तर है वो है गुप्तकालीन। ठीक है, दूसरा वाला विकल्प। तो ये हमारा यहाँ पर बहुविकल्पी प्रश्न समाप्त हुआ। अब आइए हम लोग लघुत्तरीय प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो ये हमारा पहला लघुत्तरीय प्रश्न है, अजंता पहुंचने के लिए किस स्टेशन से किस ग्राम तक जाना पड़ता है? ये यहाँ पर बिंदी डाल लेंगे हम लोग। अजंता पहुंचने के लिए जलगांव, औरंगाबाद तथा पहुर, इन तीन रेलवे स्टेशनों में से किसी स्टेशन से फरदापुर, ठीक है ध्यान रखिएगा, फरदापुर नामक ग्राम तक जाना पड़ता है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे बता दिया कि किस स्टेशन से किस ग्राम तक जाना पड़ता है। दूसरा प्रश्न देखिए, अजंता जाते समय किस नदी को पार करना पड़ता है, यानी कि अजंता जाने के रास्ते के बीच कौन सी नदी पड़ती है? इसका उत्तर देखिए, अजंता जाते समय बघोरा नदी को पार करना पड़ता है, यानी बीच में बघोरा नदी पड़ती है। ठीक है, के बाद का प्रश्न, अजंता की घाटी में किस प्रकार का वन है? जब हम प्राकृतिक दृश्य की बात करते हैं तो वहां पर प्राकृतिक वनों का भी वर्णन आता है और इसीलिए इसका सही उत्तर क्या है, अजंता की घाटी में चारों ओर हर सिंगार का वन पाया जाता है। ठीक है, नाम है हर सिंगार। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। अजंता की अजंता की किस गुफा में केवल प्रार्थनाएं या उपासनाएं की जाती हैं? ठीक है, तो देखिए स्तूप गुफा, जो वहां पर स्तूप गुफाएं हैं वहां पर केवल प्रार्थना या उपासना की जाती है। पांचवा नंबर प्रश्न देखते हैं हम लोग, अजंता की किस गुफा में केवल संध्या के समय ही सूर्य की अंतिम किरणें प्रवेश कर पाती हैं? संध्या के समय ही सूर्य की अंतिम किरणें प्रवेश कर पाती हैं। तो देखिए अजंता की पहली गुफा जो है, ठीक है, पहली गुफा में केवल संध्या के समय ही सूर्य की अंतिम किरणें प्रवेश कर पाती हैं। ठीक है, यहाँ पर आप अजंता में बिंदी अवश्य दे लें। अब देखिए बोधमूलक प्रश्न की बारी आ चुकी है। पहला बोधमूलक प्रश्न, अजंता के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन कीजिए। उत्तर देखिए, प्राकृतिक सौंदर्य की दृष्टि से अजंता बेजोड़ है। नीचे नदी बहती है जिसमें बड़े बड़े शिलाखंड हैं, चारों ओर हर श्रृंगार के वन हैं, साथ ही अनेक प्रकार के पुष्प और फल यहाँ पर उत्पन्न होते हैं। तो ये अजंता के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया गया है। उसके चारों तरफ जिस प्रकार के प्राकृतिक सौंदर्य पाए जाते हैं उसका वर्णन है। इसके बाद का हमारा दूसरा प्रश्न है कि अजंता के चित्र निर्माण विधि का वर्णन कीजिए। उत्तर देखिए, अजंता के चित्र निर्माण की विधि इस प्रकार थी। ठीक है, दीवार में जहां पर चित्रण करना होता था वहां का पत्थर तोड़कर खुरदरा बना दिया जाता था। हाथ की मुद्राओं से, आंखों की चितवनों से और अंगों की लोच आदि का से बहुत सारे भाव व्यक्त किए जाते थे। ठीक है, आगे का प्रश्न, अजंता की जो 16वीं नंबर गुफा है, ठीक है, उसके बारे में बताया पूछा गया है यहाँ पर कि अजंता के 16वीं गुफा के दो चित्रों का वर्णन कीजिए। उत्तर देखिए, 16वीं गुफा के दो चित्र उल्लेखनीय हैं। पहला है गहरी रात में भगवान बुद्ध का गृह त्याग कर रहे हैं, ठीक है, और दूसरा है यशोधरा और शिशु राहुल सोया हुआ है, पास की परिचारिकाएं भी, ठीक है, परिचारिकाएं मतलब दासी जिन्हें कहा जाता है, परिचारिकाएं भी निंद्रा में डूबी हुई हैं। एक स्थान पर एक मरती हुई राजकुमारी, ये दूसरे गुफा के बारे में बताया गया। यहाँ से आपका दूसरी गुफा का वर्णन है, मतलब माफ कीजिएगा दूसरी चित्र का वर्णन है। 16वीं गुफा के दो चित्रों के बारे में पूछा गया है। तो पहला जो है वो भगवान बुद्ध के गृह त्याग का वर्णन है और दूसरे में मरती हुई राजकुमारी के चित्र का वर्णन है। मरने की अवस्था और आसपास की जो विकलताओं जो है उसका वर्णन किया गया है। दर्शकों की द्रवित अवस्था का वर्णन किया गया है। द्रवित, वो दर्शकों को द्रवित कर देती है।
आगे का प्रश्न, अजंता के 17वीं गुफा के माता पुत्र के चित्र का वर्णन कीजिए। यानी कि 17वीं गुफा में जो माता पिता का मतलब माता पुत्र का चित्र दिया गया है उसका वर्णन करके बताएं। तो देखिए, इस चित्र में एक माता अपने पुत्र को किसी के सामने आग्रह उपस्थित करती है और पुत्र भी अंजलि पसारे कर उस व्यक्ति के सामने उपस्थित है। चित्रों के सामने एक विशाल महापुरुष स्थित है जिसके हाथ में भिक्षा पात्र है। तो यहाँ पर मुख्य रूप से भगवान बुद्ध का चित्रण किया गया है कि भगवान बुद्ध हैं और एक तरफ यशोधरा है और दूसरी तरफ उनका पुत्र राहुल खड़ा है और उसी चित्र का यहाँ पर वर्णन किया गया है। अगले प्रश्न को देखिए, जिन जातक कथाओं पर अजंता की चित्रकला आधारित है उनका संक्षिप्त परिचय दें। तो आपको अच्छे से पता है कि अजंता की जो चित्रकला है वो वास्तव में जातक कहानियों पर आधारित है और हमें उसके बारे में बताना है। देखिए, चांपेय जातक की कथा में बोधिसत्व इसी समय नागराज के रूप में जन्म लिया था। चित्र में नागराज आसन पर राजमान काशीराज को उपदेश दे रहे हैं। एक अन्य जातक दृश्य में 300 चेहरे गिने जा सकते हैं, यानी अलग अलग जो कहानियों का वर्णन है उसको दिखलाया गया है। आगे प्रश्न देखते हैं, निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। यहाँ पर ये एक पंक्ति दी गई है, उस पंक्ति के बारे में बताना है। देखिए, कला की अभिव्यक्ति के लिए जिन लोगों ने ऐसे अपूर्व दृश्य को चुना उनके चरणों में सत सत प्रणाम। तो पहला प्रश्न है कि यह पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है? तो आपको पता है यह पंक्ति जो है वो अजंता की चित्रकला पाठ से उद्धृत है। इसी पंक्ति से संदर्भित दूसरा प्रश्न भी है कि इस पंक्ति की व्याख्या कीजिए। देखिए, अजंता की मूर्तिकला, चित्रकला और वास्तुकला को देखकर लेखक मुग्ध हो जाते हैं। उनका कथन है कि जिन लोगों ने कला को मूर्त रूप देने के लिए इस अनुपम स्थान का चयन किया वे वंदनीय हैं। लेखक उनके चरणों में प्रणाम करता है। यानी कि वास्तव में लेखक जो है वो वहाँ की मूर्ति, चित्रकला और वास्तुकला को देखकर पूर्णतः मुग्ध हो गया और इसीलिए जिन्होंने इसका निर्माण किया है उसके चरणों में वो सत सत प्रणाम करता है। ये दूसरी पंक्ति को देखते हैं। उनके लिए चारों ओर कुछ है ही नहीं या हो ही नहीं रहा। यह हमारी दूसरी पंक्ति है। उनके लिए चारों ओर कुछ है ही नहीं या हो ही नहीं रहा। तो ये पहला प्रश्न है कि उनके लिए किसे संकेतित किया गया है? तो देखिए, उनके लिए यानी भगवान बुद्ध को, उनके लिए जो शब्द है इससे भगवान बुद्ध को संकेतित किया गया है।
और इसी का दूसरा प्रश्न देखिए कि इस पंक्ति का अभिप्राय यानी कि व्याख्या कीजिए, आप यही कह सकते हैं। देखिए, भयंकर मूर्तियां भगवान बुद्ध को घेर कर उन्हें विचलित करने की चेष्टा कर रही हैं। भयंकर मूर्तियां अपने अपने प्रयास से इस साधना को यानी भगवान बुद्ध की साधना को विचलित करना चाहती हैं, पर इन चेष्टाओं का कोई असर नहीं हो रहा। भगवान बुद्ध पर इन चेष्टाओं का कोई असर नहीं हो रहा, वे अपनी साधना में अडिग बने हुए हैं। तीसरी पंक्ति देखिए, प्रत्येक भारतीय को अपने उन अज्ञात पूर्वजों पर गर्व है। ये पाठ में से पंक्ति उठाकर आपको दी गई है। प्रत्येक भारतीय को अपने उन अज्ञात पूर्वजों पर गर्व है। और अब इसका प्रश्न देखिए, प्रस्तुत पंक्ति के लेखक का नाम लिखिए। प्रस्तुत पंक्ति के लेखक का नाम राय कृष्णदास है, जो कि आप जानते ही हैं। दूसरा प्रश्न है कि प्रत्येक भारतीय को किन पर गर्व है और क्यों? उत्तर देखिए, प्रत्येक भारतीय को उन पूर्वजों पर गर्व है क्योंकि उनके पूर्वज कलाकारों ने अजंता के अलौकिक चित्रों का निर्माण किया है। इस महान कार्य को करने के बाद किसी ने अपना नाम तक नहीं छोड़ा, वहां पर अपना नाम तक नहीं लिखा है, इसलिए उन्हें अज्ञात बताया गया है। और इसीलिए कहा गया है कि प्रत्येक अज्ञात पुरुषों पर, पूर्वजों पर, माफ कीजिएगा, प्रत्येक अज्ञात पुरुषों पर जिन्होंने वहां पर भारतीय चित्रकला को बनाने का प्रयास किया है, उसके प्रति लेखक ने गर्व की भावना, लेखक ने आभार की भावना प्रस्तुत की है। आगे देखते हैं, अब ये हमारा भाषा बोध शुरू हो गया है। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित शब्दों में से उपसर्ग और मूल शब्द पृथक करें। तो ये आपने बहुत सारे पाठों में किया है, उपसर्ग और मूल शब्द कैसे पृथक करते हैं आपको अच्छे से पता भी है। इसके पहले हम लोगों ने बहुत सारे पाठ किए हैं, उन सभी में हम उपसर्ग और मूल शब्द दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिख लेंगे उपसर्ग और उसके बाद दूसरा शब्द है हमारा मूल शब्द। ठीक है, पहला शब्द है अपूर्व। अपूर्व में अ जो है उपसर्ग है और मूल शब्द हमारा पूर्व है। दूसरा है सुशब्द, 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 सुसंबंध। तो इसका जो है सुउपसर्ग और संबद्ध जो है वो मूल शब्द है, संबद्ध। ठीक है, इसी तरीके से आगे के शब्दों को देखते हैं। आगे का जो शब्द है वो है अद्वितीय। अद्वितीय जो शब्द है उसके अंतर्गत भी अउपसर्ग और द्वितीय हमारा मूल शब्द है। इसी तरीके से यथोचित में यथा उपसर्ग है और चित जो है वो हमारा मूल शब्द। प्रवृत्त में प्र उपसर्ग और वृत्त मूल शब्द। ठीक है, यहाँ पर पेन में कुछ प्रॉब्लम हो गई है जिसकी वजह से बार बार जो है वो सर्किल जैसा आ जा रहा है, परंतु कोई बात नहीं, आज हम लोग इसी तरह इस पाठ को पूरा कर लेते हैं। आशा है आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं महसूस हो रही होगी। तो पाठ है उसे हम पूरा कर ही सकते हैं, अन्यथा पहले ही बहुत देरी हो चुकी है और देरी हो जाएगी, इसलिए आज इसी तरह कर लेते हैं। तो निम्नलिखित शब्दों से प्रत्यय पृथक करें। जो दूसरा हमारा है कि निम्नलिखित शब्दों से प्रत्यय पृथक करें। तो पहला हमारा मूल शब्द है, मूल शब्द, और दूसरा है प्रत्यय। ठीक है, तो पहले हम मूल शब्द लिखेंगे फिर प्रत्यय लिखेंगे। तो हमारा मूल शब्द जो है वो है गुफा और प्रत्यय है ए। प्रत्यय हम इसे पीछे लगता ही आपको मैंने कई बार बताया है। पहाड़ियों में भी पहाड़ और इयो प्रत्यय है। इसी तरीके से गहराइयों में, गहराई में गहरा मूल शब्द ई प्रत्यय। आंदोलित में आंदोलन और इत प्रत्यय। ठीक है, तो ये आपका प्रत्यय पृथक हो गया है। इसके बाद पर्यायवाची शब्द आइए देखते हैं। पहला शब्द है प्रेम। प्रेम के लिए हम लोग लिख सकते हैं प्यार, और क्या लिख सकते हैं? प्यार, स्नेह, प्रीति, स्नेह, प्रीति। ठीक है, इसी तरीके से धैर्य के लिए धीरज, सब्र, धीरता। पक्षी के लिए खग, नभचर, विहंग, खग, नभचर, विहंग, विहग। घोड़ा के लिए तो आपको पता ही होगा, बहुत ही सामान्य है, बचपन से याद करते आ रहे हैं हम लोग। अश्व, तुरंग, कोटक। हाथी के लिए गज के अलावा आप लिख सकते हैं कुंजर, हस्ती। माता के लिए माँ, जननी। के अलावा आप क्या लिख सकते हैं? माँ, जननी, अम्बा या फिर महतारी। तो ये कुछ पर्यायवाची शब्द हुए। इसके बाद हमारा आखिरी जो है वो है वाक्य प्रयोग। निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग वाक्य में कीजिए। इसके अंदर पहला शब्द है हमारा वर्तुलाकार। वर्तुलाकार का मतलब होता है वृत्त के आकार का, यानी कि गोल जिसे हम बोलते हैं उसे हम कहते हैं वर्तुलाकार। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं वहाँ के कुछ चित्र वर्तुलाकार हैं। वर्तुलाकार का मतलब होता है गोल आकार का। इसके बाद दूसरा जो हमारा शब्द है वो है हस्तकौशल। तो हस्तकौशल का क्या लिख सकते हैं? अजंता की चित्रकारी हस्तकौशल, कौशल दे देंगे लाइन, हाँ, हस्तकौशल का बेजोड़ उदाहरण है या फिर नमूना है, आप कुछ भी लिख सकते हैं। इसके अलावा चित्ताकर्षक, चित्ताकर्षक का मतलब होता है जो आपके मन को भाए। हम क्या लिख सकते हैं? उपवन, उपवन यानी बगीचा, उपवन की शोभा चित्ताकर्षक है, ठीक है। और इसके बाद आखिरी का शब्द हमारा रमणीय, आखिरी का जो शब्द है वो हमारा रमणीय। तो इसमें हम क्या लिख सकते हैं कि बाग में एक रमणीय सरोवर है, आप ऐसे लिख सकते हैं, बाग में एक रमणीय, रमणीय यानी आप सुंदर भी कह सकते हैं, ठीक है, रमणीय सरोवर, जिसे कि हम तालाब भी कहते हैं, सरोवर। तो इसी के साथ इस पाठ का जो भाषा बोध है वो भी समाप्त हुआ। तो हम लोगों ने इस पाठ में कुल मिलाकर बहुविकल्पी प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न और भाषा बोध, ये चारों अंग कर लिया है। और आज थोड़ी सी टेक्नोलॉजी की प्रॉब्लम थी, पेन ठीक से काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से लिखने में बहुत ही असुविधा हो रही थी और निश्चय ही आपको भी थोड़ी सी असुविधा होगी, शायद थोड़ा अटपटा लगे, परंतु पढ़ाई है, हम कर ही सकते हैं। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बना दिया है आप लोगों के लिए। आशा है कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगेगी और आपके लिए उपयोगी होगी। सबसे बड़ी चीज़ जो है वो है उपयोगिता की। तो अगर आपके लिए ये वीडियो उपयोगी हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यदि आपको और किसी पाठ की वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट करके बताएं। तो इसी के साथ अलविदा, धन्यवाद।